हलो इब्रेवन मैं नेम इस अलोक वेलकम बैक तो मैं चानल और आज मैं टटिंग के ऊपर और एक वीडियो बनाने जा रहा हूं जिसका नाम है टटिंग पार्ट थ्री एक बेसिक टटिंग है तो यह जो कमिनेशन यह बहुत ही सिमिलर है पार्ट वन और पार्ट वीडियो में तो आपको प्रैक्टिक्स करते वक्त इजी बहुत ही लगेगा तो चलिए लेट किये बिना इस ट्रीटिंग को सुरू करते हैं तो सब सब पहले एक्सराइज कुछ कर लेजे क्योंकि अच्छा परफिक्शन नहीं मिलेगा आपको टटिंग कॉमिनेशन में तो बी शियोर मेंगे लेटल वाम आप हातों को स्ट्रेश कर लो कुछ इस तरह उसके बाद प्रैक्टिस करां तो दूसर जैसे मैंने कहा था ही कि यह बहुत सिमिलर है पार वन और पार वीडियो के चली करते हैं तो हैं तो एहम कि मैंने टेवब लगा हुआ है हातों में यह मेरा राइथ हांड है और यह लिप्ट हैंडए है। आपको recognize करने के लिए बहुत easy लगएगा तो चलिए शुरू करते हैं praying position में तो praying position से start करते हैं पहले right hand जाएगा उपर उसके बाद right hand down उसके बाद right elbow down यहां पर कुछ इस तरह यहां पर दिखिए right elbow elbow down हो रहा है ठीक है right elbow down के बाद यहां left elbow down होगा इस तरह ठीक है left elbow down के बाद right hand नीचे की तरफ slide करेगा कुछ इस तरह ठीक है उसके बाद left hand कुछ इस तरह से अब होगा right hand के उपर उसके बाद left hand को उपर साइट slide होगा कुछ इस तरह उसके बाद elbow down उसके बाद left hand up right elbow up right hand slide to left hand box back to praying position है तो यह बहुत ही इसी था बस आपको थोड़ा अच्छी तरह से concentrate करना होगा यह सिखने के लिए तो दोस्तों कि साइध मुझे लगा कि आपको यह थोड़ा सा difficult लगा तो इसलिए मैं सोचता हूँ चलिए क्यों और एक बार slow में करते हैं पूरा slow में ठीक है धेरे धेरे करते हैं मेरे साथ कीजिए राइट हैंड आप राइट हैंड ठीक है डाउन देखे राइट हैंड इस तरह से डाउन हो रहा है ओके राइट एलबो डाउन इस तरह उसके बाद लेप्ट एलबो डाउन कुछ इस तरह राइट हैंड स्लाइट टू डाउन लेप्ट हैंड के ऊपर और राइट हैंड स्ल इस तरह इसके बाद right hand लेफ्ट hand के ऊपर कुछ पढ़ेगा इस तरह उसके बाद ऊपर की तरब left hand slide करेगा कुछ इस तरह उसके बाद और एक बार left hand right hand के ऊपर पढ़ेगा कुछ इस तरह उसके बाद right palm और hand को up sorry left hand up right hand right elbow up slide in और एक बार box बनना लिजिए slide to the same position come back to praying position फाइनल आप तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था आज के लिए और मुझे लगते हैं कि ये वीडियो बहुती easy लगा हो आपको सिखने के लिए अगर आपके पास कुछ भी सवाल हो इस वीडियो से related तो आप मुझे comment करना मत भूलिएगा ताकि मैं next वीडियो को easy combinations है मैं बता रहा हूँ जो part 1, part 2, part 3 तो अगर आप इन सब को combine करके करते हो तो ये obviously एक illusion create करता है कुछ इस तरह देखिए तो ये practice के ऊपर depend करता है कि कितना practice करते हो कितना perfection लाते हो अपने हाथों में कितना flexibility लाते हो अपने हाथों में इतना ज़्यादा practice करेंगे उतना perfectly आप कर पाओगे steps को क्योंकि cutting एक boss बहुत ही best dance form है अगर आप इसमें master कर लेते हो तो आपको popping और locking करने में कुछ और कुछ भी problem नहीं होगा तो दोस्वास इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो please do not forget to like, comment and share और आप चाहते हो अगर मैं next video में और भी बहुत सारे totting के parts लाऊं तो please do not forget to subscribe to my youtube channel till then keep practicing, never give up, I will see you later झाहते हो नहीं है